Good morning boys and girls. आज हम लोग इसमें क्लास एट का chapter number six linear equation in one variable देखने जा रहे हैं। तो अब यहाँ पे हम लोग इसका वर्कशीट 6.1 सॉल्व करते हैं। ये क्लास एट्थ का है, ये बात ध्यान रखनी है। तो वर्कशीट 6.1 तो यहाँ पे कुछ इक्वेशंस लिखे हुए हैं जिसको हम लोग को सॉल्व करना है। तो सिंपल इक्वेशन है, फटाफट इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए पहला है two x plus six equal to x minus eight, इसको कैसे सॉल्व करेंगे ये देखिए। तो यहाँ पे फर्स्ट का ए पार्ट है two x plus six is equal to x minus eight. तो अब इसको सॉल्व करना है तो जो सेम लाइक टर्म्स होते हैं उनको एक तरफ कर लेते हैं। लाइक टर्म्स मतलब उनका वेरिएबल सेम होना चाहिए, या तो ये कांस्टेंट टर्म होनी चाहिए तो वेरिएबल होना चाहिए। तो देखिए ये एक्स वाला वेरिएबल है, नंबर से मतलब नहीं है, यहाँ इसका वेरिएबल है और ये वेरिएबल दोनों सेम है तो इनको इधर ले आते हैं। तो टू एक्स यहीं रहेगा, यहाँ पे एक्स यहाँ पे वन है छुपा हुआ, एक्स यहाँ पे प्लस में है, इधर आके माइनस में हो जाएगा, माइनस एक्स हो गया, और इज इक्वल टू वहाँ बचा क्या माइनस एट, और यहाँ पे प्लस सिक्स था, हमने उसको उधर भेज दिया, हो गया माइनस सिक्स। साइन चेंज हो जाती है, टू एक्स में से एक एक्स निकल जाएगा तो बचेगा एक्स, वन एक्स, और यहाँ पे देखिए माइनस माइनस होता है प्लस, तो एट और सिक्स मिला के हो जाएंगे फोर्टीन, और माइनस के बड़े की साइन लगती है, बड़ा था एट, एट की साइन हो गई माइनस, तो माइनस फोर्टीन यहाँ पे आपका सिंपली आंसर आ गया। अब हम लोग चलिए सेकंड देख लेते हैं, बी पार्ट। बी पार्ट दे रखा है x upon two minus three is equal to four. तो यहाँ पे हम लोग सिंपली क्या करेंगे, जो कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म मतलब जो सिर्फ नंबर्स होते हैं, तो देखिए इसको हम लोग छेड़छाड़ नहीं करते हैं इसके साथ। माइनस थ्री था उसको उधर ले जाते हैं, उधर पहले से मौजूद कौन है, पहले से वहाँ पे फोर है, माइनस थ्री उधर जाके प्लस थ्री हो जाएगा, जो पहले रहता है उसको लिखते हैं। तो x upon two is equal to कितना हो जाएगा, फोर प्लस थ्री होता है सेवन। अब हमें जिसकी वैल्यू निकालनी है उसको अकेला करना रहता है, तो यहाँ पे x है, x के साथ टू है, टू डिवाइड में उधर जाके मल्टीप्लाई में होगा, तो सो सेवन के साथ टू मल्टीप्लाई में हो जाएगा तो फोर्टीन आंसर आ जाएगा, फोर्टीन यहाँ पे आंसर आ गया। अब उसके बाद हम लोग देख लेते हैं सी पार्ट। तो सी पार्ट यहाँ पे बोल रहा है x plus five upon two is equal to x. अब देखिए लाइक टर्म ये दोनों तो हैं, लेकिन अभी ये इनको हम डायरेक्ट नहीं भेज सकते हैं, अभी ये पहले यहाँ पे जो डिवाइड में टू है उसको उधर भेजते हैं, तो x प्लस फाइव यहाँ पे रह जाएगा और टू यहाँ डिवाइड में था उधर जाके x के साथ मल्टीप्लाई में होगा, तो उसको चाहे टू मल्टीप्लाई x लिखें चाहे हम डायरेक्ट टू एक्स भी लिख सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब देखिए ये दोनों लाइक टर्म्स हैं, लाइक टर्म्स कैसे हैं, क्योंकि इनका भी वेरिएबल है, यहाँ पे मान लेते हैं वन है, तो <clears throat> जैसे कुछ नहीं होता तो वन होता है, तो ये x है, ये भी x है, अब ये छोटा है ये उधर चला जाएगा, यहाँ बचेगा सिंपल फाइव, तो टू एक्स और टू एक्स में से माइनस एक्स हो जाएगा क्योंकि यहाँ प्लस में था छुपा हुआ वहाँ पे, तो five is equal to two x में से एक एक्स निकलेगा बचेगा एक्स, तो एक्स की वैल्यू आ गई फाइव।
अब डी पार्ट देख लेते हैं। तो डी पार्ट में क्या दे रखा है, डी पार्ट में दिया हुआ है थ्री एक्स अपॉन फोर और plus three is equal to twenty minus two x upon three. अब इनको ज़रा हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए ये ये फ्रैक्शन आपको दिख रहा होगा और ये फ्रैक्शन दिख रहा है, दोनों कुछ उसमें कुछ सिमिलैरिटी है, मिल रहे हैं, दिख रहे हैं, तो इनको यहीं रहने देते हैं, इनको इधर ले आते हैं। तो थ्री एक्स अपॉन फोर, अब भैया ये यहाँ माइनस में थे, इधर आके प्लस में हो जाएंगे, plus two x upon three, मतलब हाँ इक्वल टू, और यहाँ पे बचा क्या, इधर बचा ट्वेंटी और इधर था थ्री प्लस में, इधर आके माइनस थ्री हो जाएगा। डायरेक्ट कर रहे हैं, थोड़ा सा समझिएगा। Three x plus upon four था और minus two x upon three था, इधर आके plus two x upon three हो गया, इधर ट्वेंटी पहले से था, ये देखिए इक्वल टू की साइन है यहाँ पे, इधर जो ट्वेंटी पहले से था उसको लिख दिया और थ्री यहाँ प्लस में था, इधर आके माइनस में हो गया। अब इनको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। आपको पता है कि जो फ्रैक्शन होते हैं कैसे सॉल्व होते हैं। फोर फोर थ्री जा, फोर थ्री जा हो जाएगा ट्वेल्व, क्रॉस मल्टीप्लाई करा लेते हैं तो थ्री थ्री जा नाइन एक्स हो जाएगा और फोर टू जा एट एक्स हो जाएगा, is equal to इधर कितना बचा, ट्वेंटी में से थ्री निकलेगा तो आएगा सेवनटीन। अब उसके बाद इन दोनों को ऐड कर लेते हैं, अगर वेरिएबल सेम होगा तभी ऐड होगा तभी सब्ट्रैक्ट होगा, नहीं तो कुछ नहीं हो सकता। मल्टीप्लाई डिवाइड में हो जाता है, लेकिन अगर वेरिएबल सेम है तभी प्लस होगा तभी सब्ट्रैक्ट होगा। तो नाइन एट होता है सेवनटीन, नंबर से मतलब नहीं, नंबर डिफरेंट हो कुछ चलेगा, लेकिन वेरिएबल सेम होना चाहिए। नाइन एट सेवनटीन हो गया एक्स, और ये देखो ट्वेल्व डिवाइड में था उधर पे देते हैं मल्टीप्लाई में, तो सेवनटीन मल्टीप्लाई ट्वेल्व में पहुंच गया। हम्म, अब यहाँ ये देखिए, यहाँ सेवनटीन और एक्स के बीच में मल्टीप्लाई की साइन है, कोई साइन नहीं है तो मल्टीप्लाई है, इसको भी उधर भेज देते हैं क्योंकि हमें एक्स की वैल्यू चाहिए। तो इधर सेवनटीन मल्टीप्लाई टू ट्वेल्व पहले से था और अपॉन में आ गया सेवनटीन, सेवनटीन से सेवनटीन कट गया, एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेल्व, सिंपल आंसर। अब उसके बाद देख लेते हैं ई पार्ट। ई पार्ट है यहाँ पे x upon one point seven और minus one point eight is equal to one point two. तो अब यहाँ पे क्या कर लेते हैं, देखिए ये भी कांस्टेंट टर्म है, मतलब एक नंबर है, ये भी एक नंबर है, तो इसको इधर लेते चले जाते हैं। तो x upon one point seven is equal to, पहले वन पॉइंट टू था, अब वहाँ पे प्लस वन पॉइंट एट पहुँच गया। अच्छा, तो x upon one point seven is equal to add कर लेते हैं एट टू टेन और टू एक थ्री, थ्री पॉइंट जीरो आ गया। वन पॉइंट सेवन ले जाके उससे मल्टीप्लाई करा देते हैं क्योंकि यहाँ ये डिवाइड में है। तो थ्री पॉइंट के पॉइंट है, पॉइंट के बाद जीरो है तो पॉइंट और जीरो लिखने की ज़रूरत नहीं है। मल्टीप्लाई में पहुँच गया वन पॉइंट सेवन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी फाइव पॉइंट वन। तो सिंपली यहाँ एक्स की वैल्यू आ गई फाइव पॉइंट वन। अब <clears throat> अब इसका हम लोग देख लेते हैं second part, question number two का ए देखते हैं। यहाँ पे अब थोड़े से मतलब लेवल इसका थोड़ा सा बढ़ गया है। X plus three is equal to one upon two. तो अब देखिए इसमें क्या करना है इस तरह के क्वेश्चन में। तो इस तरह के क्वेश्चन में हमेशा ध्यान रखिएगा कि अगर इक्वल टू के इस तरफ भी एक फ्रैक्शन फॉर्म है, इक्वल टू के उस तरफ भी एक फ्रैक्शन फॉर्म है, तो सिंपली हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ही करेंगे। सिंपल क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से सॉल्व हो जाएगा। अगर इक्वल टू के इस तरफ फ्रैक्शन है, उधर भी फ्रैक्शन है। तो आप देखिए ये x minus one है जो, ये x minus one, इसका पूरे का मल्टीप्लाई टू से होगा। तो इनको पहले हम लोग लिख लेते हैं टू और ब्रैकेट में x minus one. Same काम उधर वन से मल्टीप्लाई होगा पूरे नंबर का, तो x plus three ये हो गया। अब ये जो बाहर नंबर है, जब ब्रैकेट ओपन होता है तो ब्रैकेट का जो भी कुछ होता है, चाहे कोई साइन हो चाहे कोई नंबर हो, उसका सबका मल्टीप्लाई अंदर होता है। तो टू का मल्टीप्लाई एक्स से होगा तो टू एक्स हो जाएगा, इसी टू का मल्टीप्लाई वन से होगा तो माइनस वन है यहाँ पे, तो माइनस टू हो जाएगा। टू वन जा टू, वन से होगा तो पता है वन से होता है तो वही नंबर आता है, तो एक्स प्लस थ्री हो जाएगा। वन एक्स जा एक्स, वन थ्री जा थ्री, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब हम लोग लाइक टर्म ढूंढ लेते हैं। तो ये देखिए टू एक्स है और ये एक्स है, तो टू एक्स बड़ा है, इसको यहीं रहने देते हैं। एक्स यहाँ प्लस में था, इधर आके माइनस एक्स हो गया। अच्छा उधर बचा क्या, थ्री बचा, और ये माइनस टू उधर जाके प्लस टू हो जाएगा। तो टू एक्स में से अगर वन एक्स निकल जाएगा तो वन एक्स बचेगा, जिसको हम एक्स भी लिख सकते हैं। और यहाँ पे थ्री प्लस टू होता है फाइव, तो एक्स की वैल्यू आ गई फाइव। अब इसका बी पार्ट है, बी पार्ट तो एकदम सिंपल है, उसी तरह से है, same to same, x plus one upon x plus six is equal to three upon five. तो this is homework for you, ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, इसको आप सॉल्व करके दिखाइए। सेम टू सेम है अभी जैसे हमने पार्ट लगाया। अब यहाँ पे सी पार्ट इसका देख लेते हैं, five upon two x plus three is equal to twenty one upon two. अब ये देखिए यहाँ पे थोड़ा सा समझिएगा, ये फ्रैक्शन है, ये भी फ्रैक्शन है, तो इनको इनके पास मत लाइए, नहीं तो कोई फ़र्क नहीं, क्योंकि यहाँ पे देखिए वेरिएबल है, ये ये जो फ्रैक्शन है ये वेरिएबल के साथ है, ये फ्रैक्शन विदाउट वेरिएबल है, तो they are not like term, ये दोनों लाइक टर्म नहीं है। ये एक फ्रैक्शन है, भले फ्रैक्शन है लेकिन एक नंबर फॉर्म में है, इसके साथ कोई वेरिएबल नहीं है, तो नंबर वाला नंबर के साथ होता है। तो फाइव एक्स अपॉन टू, इसको ऐसे फाइव एक्स अपॉन टू यहीं रहेगा, उधर आया ट्वेंटी वन अपॉन टू और माइनस में पहुंच गया हमारे चाचा three, twenty one upon two minus three हो गया। अब इनको सॉल्व कर लेते हैं, तो five x upon two is equal to, चाहे यहाँ पे वन लगा दीजिए, टू वन जा टू हो गया, ट्वेंटी वन हो गया, क्रॉस मल्टीप्लाई माइनस सिक्स हो गया, तो कितना आ जाएगा भाई five x upon two, twenty one में से सिक्स निकलेगा, बचेगा फिफ्टीन अपॉन टू। अब देखिए हमने बताया था इधर भी फ्रैक्शन इधर भी फ्रैक्शन और बीच में इंडिया और पाकिस्तान का बॉर्डर, तो दोनों तरफ लड़ाइयाँ होंगी, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। अब इनका इनसे करोगे तो टू फाइव जा टेन एक्स हो जाएगा और फिफ्टीन टू जा थर्टी हो जाएगा, थर्टी थर्टी। अब यहाँ पे देखिए हमें x की वैल्यू चाहिए थी, x के साथ टेन मल्टीप्लाई में है, उधर जाके वो हो जाएगा डिवाइड में, जीरो से जीरो कट गया, वन का नीचे कोई वैल्यू नहीं होता है, x equal to three answer आ गया, सिंपल सा था। अब चलिए आगे देख लेते हैं।
यहाँ पे इसका डी पार्ट हम लोग देखते हैं, डी पार्ट क्या चीज़ है। तो डी पार्ट दे रखा है एट ए और plus seven upon six A plus one is equal to four A plus five upon three A plus eight. Equal to India Pakistan का border, equal to cross multiply, लड़ाई झगड़े। अब चलो यहाँ पे एट ए प्लस सेवन की जो है वो लड़ाई होगी किसके साथ, थ्री ए प्लस एट के साथ। ओके, इक्वल टू फिर से आया। अब फोर ए प्लस फाइव की जो लड़ाई होगी वो होगी किसके साथ, सिक्स ए प्लस वन के साथ। अच्छा, इतनी बात तो हमें समझ में आ गई। अब आगे क्या करना है, अब एट ए से थ्री ए एट का मल्टीप्लाई कराओ, सेवन का थ्री और एट से, मतलब एट ए का पहले थ्री ए से कराएँगे, फिर इसी एट ए का हम लोग एट से कराएँगे। देख लीजिए एट ए का पहले थ्री ए से, फिर इसी एट ए का एट से। तो एट पहले नंबर नंबर करा लेते हैं, फिर वेरिएबल करा लेंगे। एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और ए ए कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर। ऐसा क्यों, क्योंकि ए की पावर यहाँ पे वन होती है, यहाँ पे वन होती है और मल्टीप्लाई में पावर ऐड होती है वेरिएबल्स की। एक एक मिलके दो हो गया, इसका तो काम हो गया। अब इसी एट ए का इससे कराना है तो एट एट जा प्लस करके सिक्सटी फोर, और यहाँ वेरिएबल यहाँ वेरिएबल है ही नहीं तो ए आ जाएगा बस एक ही, क्योंकि इसके पास था। अच्छा प्लस लगाते हैं। अब इस सेवन का थ्री ए से कराएँगे और इसी सेवन का एट से कराएँगे। तो पहले नंबर करा लेते हैं, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और इसी और यहाँ पे ए है तो ए कर दिया, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स इक्वल टू इस तरफ वाला। अब इसी फोर ए का पहले सिक्स ए से, फिर इसी फोर ए का वन से, तो फोर फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर और इसके पास भी वेरिएबल, इसके पास भी वेरिएबल है, तो ए ए हो गया ए स्क्वायर, अभी बताया था। और इसी फोर ए का वन से करेंगे तो फोर ए रहेगा, प्लस फाइव का सिक्स करेंगे तो सिक्स फाइव जा थर्टी ए, और फाइव का वन से करेंगे तो प्लस फाइव आ गया। अब देखिए हम लोग लाइक टर्म्स ढूंढते हैं, तो देखिए ट्वेंटी फोर ए स्क्वायर ये इक्वल टू है, हम्म, तो ट्वेंटी फोर ए स्क्वायर इधर भी है, इक्वल टू के बाद भी ट्वेंटी फोर ए स्क्वायर है। अब ट्वेंटी फोर ए स्क्वायर देखो इसका वेरिएबल और उसका वेरिएबल सेम है, तो ये लाइक टर्म्स हैं। तो ये उठ के जब उधर जाएगा तो इधर प्लस में उधर माइनस में हो जाएगा, तो कट जाएँगे, तो इसको हम लोग ऐसे ही काट देते हैं, स्टेप बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। और अब इधर देखिए ये ए है, ये ए है, सेम वेरिएबल है, सेम लाइक टर्म्स हैं, तो इन दोनों को ऐड कर लेते हैं। तो फोर वन फाइव और six two eight, eighty five A और प्लस क्या वहाँ पर मौजूद है fifty six is equal to, यहाँ पे भी देखो ये दोनों लाइक टर्म है, थर्टी और फोर कितना हो जाएगा थर्टी फोर ए और प्लस में क्या बचा फाइव। अब देखिए यहाँ तो इक्वल टू के इस तरफ एल एच एस में लेफ्ट हैंड साइड कोई भी लाइक टर्म नहीं दिख रहा और इधर भी कोई लाइक टर्म नहीं दिख रहा, बगल बगल दिख रहे हैं। तो एट्टी फाइव ए इधर है, थर्टी फोर ए इधर है, दोनों लाइक टर्म्स दिख रहे हैं क्योंकि वेरिएबल सेम है। नंबर से मतलब नहीं, वेरिएबल सेम हो मतलब वेरिएबल अगर सेम है, जो भी अल्फ़ाबेट लिखे वो अगर सेम है तो काम हो जाएगा।
भाई एट्टी फाइव ए बड़ा है तो ये थोड़ी ना जाएगा कहीं, थर्टी फोर ए इधर आएगा, तो ये इधर प्लस में था, जब इक्वल टू के इस तरफ लाओगे तो माइनस थर्टी फोर ए हो जाएगा, ठीक। अच्छा चलो फिर फाइव इधर है, फाइव इधर ही बचा, फिफ्टी सिक्स को उधर भेज देते हैं, माइनस फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। हम्म, इतनी बात समझ में आई। अब एट्टी फाइव ए में से थर्टी फोर ए निकाल दो तो कितना आ जाएगा, फिफ्टी वन ए आ जाएगा। और उधर अब देखिए यहाँ फाइव जो है वो प्लस में है, कोई साइन नहीं है तो प्लस में है, तो प्लस फाइव और माइनस फिफ्टी सिक्स, तो माइनस प्लस होता है माइनस, और फिफ्टी सिक्स में से फाइव निकालोगे बचेगा फिफ्टी वन। और एक बात और ध्यान रखनी है, बड़े की साइन, तो इन दोनों में से बड़ा था फिफ्टी सिक्स, उसकी साइन थी माइनस, तो माइनस फिफ्टी वन। ये करते समय दो बातों का ध्यान रखना, दो बातों का ध्यान रखना जरूरी है कि क्या करेंगे, प्लस में है एक माइनस में है तो माइनस करेंगे। फिफ्टी सिक्स में से फिफ्टी फाइव निकला, फिफ्टी वन बचा, और उसके बाद बड़े की साइन लगती है तो बड़े की साइन होगी माइनस माइनस फिफ्टी वन। अब ए यहाँ रहने देते हैं, फिफ्टी वन मल्टीप्लाई में था, उधर जाके डिवाइड में हो जाएगा, तो ये कटेगा तो आ जाएगा वन, और क्या यहाँ माइनस था तो माइनस वन, तो ए की वैल्यू आ गई माइनस वन। तो अब वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए अब हम लोग यहीं पे स्टॉप करते हैं। अब आगे के इसके कुछ पार्ट्स बचे हुए हैं उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और वॉच करिए वीडियो को। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।